शेरों का परिवार एक अद्भुत और गहन सनरचना से भरा होता है समूह का नेत्रित्व एक प्रमुख नर शेर करता है जो उस समूह के लिए सुरक्षा और भोजन की जिम्मेदारी लेता है उसकी उपस्थिती न केवल शक्ती का प्रतीक है बलकि शेरों के जीवन को सुगम बनाती है शेर अपने पर्यावरण में एक संतुलन बनाए रखते हैं जिससे अन्य जीवों की सुरक्षा भी सुनिश्चित होती है इसके अतिरेक्ट शेर नियाम एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है याम तौर पर माता और बेहनों के रिष्टे में बंधी होती है जो सहयोग से शिकार करती है माता शेरों का सामूहिक प्रयास उनकी संतान के विकास में अहम होता है जब शेर निया मिलकर शिकार करती है तो नकेवल वे अपने लिए भोजन खोजती है बलकि यह भी सुनिश्चित करती हैं कि उनके बच्चे सुरक्षित और स्वस्थ रहे शेरों के बच्चे जो जीवन के पहले महीनों में बेहत कमजोर होते हैं समूह में अपनी मा का संरक्षन पाते हैं ये शावक धीरे-धीरे समूह का हिस्सा बनते हैं और भविश्य में शिकार करने की कला सीखते हैं या परिवारिक धांचा पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन बनाए रखता है क्योंकि शेर अन्य जीवों की संख्या को नियंत्रित करते हैं इस प्रकार शेरों का परिवारिक धांचा उनकी पारिस्थितिकी में अहम भूमिका निभाने के साथ-साथ सांस्कृतिक प्रतीक भी बनता है उनकी शक्ती, साहस और राजसी गुणों की छवी मानव समाज को प्रेरित करती है इसलिए इनका सन्रक्षन, जैव, विविधता और मानव संस्कृती दोनों के लिए आवश्यक है